रुद्र की साजिश का शिकार हुए शिवाए भाई की वज़ा से एक बार फिर तूट जाएंगे शिवाए सीरियल इश्कबास में ट्विस्ट तो आया है जिसके बारे में हम आपको बाद में बताएंगे लेकिन उससे पहले आपको दिखाते हैं शिवाए और अनिका का जगमगाता रुमैंस बहुत दिनों के बाद आज वो लमहा आया है जब शिवाए और अनिका इस तरह करीब आये है या यूँ कहिए कि लीब के बाद ये पहला मौका है जब अनिका की बेफ़कूफी पर शिवाए मुस्कुराए है दरसल हुआ कुछ ऐसा है कि अनिका को कुछ मिर्ची लाइट्स मिल गई है जिन्हें लगाने के चकर में अनिका खुद ही उन लाइट्स में उलज गई है और अनिका की यही उलजन शिवाए के चहरे पर खुशी ले आई है हाँ बहुत सुन्दर सा विजूल है लाइका वैसे अनिका आज तो लाइट्स के बिना भी आप काफी जगमगा रही है आपका यह जब गजब फैशन ओडियन्स को काफी पसंदा रहा है अनिका के उपर यह लाइट से ऐसे चमक रही है जैसे अनिका खुद रोशनी की एक किरन बन कर शिवाय की लाइफ में आई है अन्धेरे को दूर करने क्योंकि आगे जो शिवाय के साथ होगा उससे खुद रोशनी का को ही शिवाय को बचाना होगा दरसल रुद्र ने चली है एक चाल नौकर के हाथो रुद्र ने शिवाय को स्टोर रूम में बुलाया है जहां रुद्र ने पहले से ही तेज अब्रोय की फोटोस और उनके मर्डर से जुड़ी सभी खबरो को फर्श पर बिखेरा हुआ है और ये सब देख शिवाय एक बार फिर तूर जाते हैं जाते हैं तो हम शो में एक बहुती एक सेंसितिव टापिक पर टच कर हैं PTSD जो पोस्ट्रमाटिक स्ट्रेस्ट्रेस्थ प्रिसॉर्डर होता है जो बहुत कम लोग जानते हैं तेलिविजन के माध्यम से जो मासर सक पॉछता है एक बार फिर इश्कबाज एक नई स्टोरी ट्रैक के जरिये और आदियन्स के बीच एक बेहत गंभीर मुद्दा उठाने जा रहा है और यंस को मैसिज देने जा रहा है लेकिन इन सब के बीच शिवाय को संभालने की जिम्यदारी अनीका पर आ गई है मुंबई से शिल्पा पाटिल की रिपोर्ट E24